Namaskar everyone. Today we are going to revise our chapter 6 the food we eat यानी खाना जो हम खाते हैं। See the learning object. Students will be able to identify healthy and unhealthy food यानी हम इस चैप्टर में क्या सीखेंगे कि हेल्दी फ़ूड क्या होता है और अनहेल्दी फ़ूड क्या होता है, यानी जो जंक फ़ूड है वो क्या होता है, उसके बारे में सीखेंगे कि क्या अच्छा क्या बुरा। Okay, so here is a summary. Food provide us energy to work and play. पहले तो वाई वी ईट फूड, हम खाना क्यों खाते हैं, खाना क्यों ज़रूरी है हमारी बॉडी के लिए। तो फूड प्रोवाइड अस यानी फूड हमें देता है energy to work and play, काम करने के लिए और खेलने के लिए हमें एनर्जी चाहिए, ताकत चाहिए, है ना। तो वो हमें कहाँ से मिलता है? We provide us from food. Eating fast food daily is harmful for your health, so eat healthy food. हम अगर जंक फूड खाएंगे, अनहेल्दी फूड खाएंगे तो बीमार हो जाएंगे, हमारी एनर्जी है वो, ताकत है वो कम हो जाएगी, है ना। तो हमें हेल्दी फूड ही खाना चाहिए, अनहेल्दी फूड नहीं खाना चाहिए, फास्ट फूड नहीं खाना चाहिए। हमें हेल्दी रहने के लिए so eat healthy food, healthy food खाना चाहिए, not fast food. We get food from plants and animals. हम फूड खाते हैं बराबर है, पर वो हम लाते कहाँ से हैं? हम वो एनिमल्स और प्लांट्स से लाते हैं, है ना। तो कौन-कौन सी चीज़ें हैं हम जो प्लांट से लाते हैं और एनिमल्स से लाते हैं? जो सब्जी है, है ना, वो सारी जो है वो हम कहाँ से लाते हैं? प्लांट से लाते हैं। और जो दूध है, मीट है, फिश है, हनी है, ये सारी चीज़ें हम एनिमल्स से लाते हैं। Food helps us to grow and be healthy. Food हमें एनर्जी तो देता है, ताकत तो देता है, पर वो हमें हेल्प भी करता है to grow and to be healthy. हमें स्वस्थ रहने में हेल्प करता है और ग्रो यानी बढ़ने में। हम एक ही जितने रहते हैं, जितने हम छोटे होते हैं उतने ही रहते हैं, नहीं, हम ग्रो करते हैं, हम बढ़ते हैं। तो हमें अच्छा खाना खाने से हमारी जो ग्रो है वो अच्छी होगी, है ना।
हेल्दी होगी। तो we should eat healthy food. If we do not eat food we will not be able to live. अगर हम खाना नहीं खाएँगे तो हम जी ही नहीं पाएँगे, है ना? नहीं जी पाएँगे, हमारे बॉडी वर्क ही नहीं करेगा। Our food should be clean and always covered. हमारा फूड है वो क्लीन होना चाहिए और ऑलवेज कवर्ड यानी ढका हुआ हमेशा के लिए। तो usually we have meals four times a day. हम हर रोज़ चार बार दिन में खाते हैं जनरली, है ना? तो we have first, हम चार बार कब कब खाते हैं वो देखना है। First breakfast in the morning यानी सुबह हम ब्रेकफास्ट करते हैं। Second lunch in the afternoon यानी दोपहर को हम लंच लेते हैं, खाना खाते हैं। Third one supper in the evening, हम स्नैक्स खाते हैं ना, नाश्ता करते हैं। सपर इन the morning उसे सपर बोलते हैं, जो हम शाम में नाश्ता करते हैं उसे सपर बोलते हैं। Now see the fourth one, dinner at night यानी रात को हम डिनर करते हैं। Okay, so we have four meals a day. हम एक दिन में चार बार खाते हैं। Breakfast in the morning, lunch in the afternoon, supper in the evening and dinner at night. तो this is our chapter जिसमें हमें क्या याद रखना है कि why we need food, हमें फूड क्यों ज़रूरी है, है ना? तो we eat food because it gives us energy to work and play, है ना? And where do we get food from, हम फूड कहाँ से लाते हैं? तो we get food from plants and animals. So ये सारे जो uh, है वो आपको याद रखना है। ये मील्स भी याद रखना है कि how many meals in a day. तो there are four meals in meals in a day. Breakfast in the morning, lunch in the afternoon, supper in the evening and dinner at night. Now see the question number one, MCQ. First question we have, our food should be, हमारा फूड है वो कैसा होना चाहिए, होना चाहिए। तो first one option A clean and covered, option B dirty and option C dusty. तो डर्टी यानी गंदा और डस्टी यानी डस्ट से भरा हुआ, तो ये क्या फूड होता है? नो। सो हमें कैसा फूड खाना चाहिए? क्लीन एंड कवर्ड यानी एकदम साफ सुथरा और ढका हुआ। Now See the page number 23, second one. How many meals do we have in a day? हम एक दिन में कितनी बार मील लेते हैं यानी खाना खाते हैं? Option A six, option B nine and option C four. So हम छः बार खाते हैं? नो। हम नाइन बार खाते हैं? No. We eat meals four times a day. हम चार बार खाते हैं। So right option is C. So we have to take option C here. Now see the question number two, fill in the blanks. यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिए हैं, उसमें से देख के आपको ब्लैंक को फिल अप करना है। First one we have, we get milk, egg and meat from blank, plant and animals. So हम कहाँ से लाते हैं? We get milk, egg and meat from animals. Now see the second one, food should be clean and blank. हमारा फूड है वो कैसा होना चाहिए? स्टोल या फिर कवर्ड? ऑफ कोर्स स्टोल नहीं होना चाहिए। हमारा फूड कैसा होना चाहिए? कवर्ड और क्लीन, ढका हुआ और साफ सुथरा। स्टोल यानी स्टेल यानी बासी, तो बासी तो नहीं होना चाहिए। Now see the third one, blank is a fast food. ये दो फूड है उसमें से एक है जो कि फास्ट फूड है। तो an apple, apple is a fast food? No. A pizza is a fast food. So take the pizza and write down in a blank. See the fourth one, blank is necessary for our grow and health. हमारे ग्रोथ और हेल्थ के लिए ज़रूरी है कोल्ड ड्रिंक्स या फूड? कोल्ड ड्रिंक्स ज़रूरी है? नो। क्या ज़रूरी है? फूड, है ना। खाना हमारी हेल्थ और ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। So we have to take food here and write down in a blank. So question one and two is in your homework.